नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kundalwal study में। हम इस वीडियो में आज यानी 13 सितंबर 2022 को RRB group D की थर्ड शिफ्ट में पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर के क्वेश्चन को सोल्व करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं आज थर्ड शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो एयर इंडिया के नए चेयरमैन नियुक्त किया गया है एन चंद्रशेखरन को। अगला सवाल है, पौधों में ऑक्सीजन का आदान प्रदान किस प्रक्रिया द्वारा होता है? तो पौधों में ऑक्सीजन का जो आदान प्रदान है ये किया जाता है विसरण यानी डिफ्यूजन द्वारा। अगला सवाल है, किस राज्य की राजभाषा हिंदी है? आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, गोवा, राजस्थान, पंजाब और अरुणाचल प्रदेश। तो किस राज्य की राजभाषा हिंदी है? तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा राजस्थान की जो राजभाषा है वो हिंदी है। अगला सवाल है, महावीर राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो महावीर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है भारत के गोवा राज्य में। अगला सवाल है, यजुर्वेद की कुल कितनी शाखाएं हैं? तो यजुर्वेद की कुल दो शाखाएं हैं। कौन-कौन सी है? शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। अगला सवाल है, मार्च 2022 में श्रीलंका के खिलाफ किसने 175 रन बनाकर कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ा है? तो ये तोड़ा है ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने। अगला सवाल है, चंद्र पूर्णिमा को किस धर्म का त्यौहार माना जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, ये जो चंद्र पूर्णिमा है इसको हिंदू धर्म का त्यौहार माना जाता है। अगला सवाल है, ग्राम पंचायत व ग्राम परिषद के विकास के लिए कौन सी योजना चलाई गई है? तो ये चलाई गई है आपनी योजना आपनो विकास। अगला सवाल है, निम्न में से उपधातु कौन सी है? आपको ऑप्शंस दे रखे थे बिटुमिनस, सेलेनियम, आयरन और एंटीमनी। तो इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो इनमें से सही हो जाएगा एंटीमनी। अब देख लेते हैं कौन कौन सी उपधातुएं हैं प्रकृति में। तो टोटल सात उपधातुएं हैं। कौन कौन सी हैं? Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम। अगला सवाल है, गर्भ निरोध के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इसके लिए कंडोम, कॉपर टी, गर्भ निरोधक गोलियां व पुरुष नसबंदी आदि का इस्तेमाल किया जाता है। अगला सवाल है, संसद का सदस्य बनने की योग्यताओं का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो संसद का सदस्य यानी सांसद बनने की योग्यताओं का उल्लेख है अनुच्छेद चौरासी में। अब इससे रिलेटेड कुछ और अनुच्छेद देख लेते हैं कि किसमें किसका वर्णन है। तो अनुच्छेद 79 में संसद का उल्लेख है। अनुच्छेद 80 की बात करें तो इसमें राज्यसभा के गठन का उल्लेख है और अनुच्छेद इक्यासी में है लोकसभा के गठन का उल्लेख। अगला सवाल है, डस्टबिन में किस प्रकार के कचरे को नहीं डालना चाहिए? तो ऑप्शंस दे रखे थे, उनमें से प्लास्टिक के कचरे को नहीं डालना चाहिए, ये सही हो जाएगा। अगला सवाल है, पंचायतों के आर्थिक विकास के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो इसके लिए दो पुरस्कार दिए जाते हैं मेनली। पहला है पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार और सेकंड है नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार। तो चलिए दोस्तों, इस शिफ्ट में अभी तक इतने ही क्वेश्चन मिल पाए हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और यदि आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel kundalwal study को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।